नमस्कार, kashish news का डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप। मैं हूं रश्मि श्रीवास्तव आपके साथ। शहाबुद्दीन की बेगम Hena Shahab और लालू यादव की सीक्रेट मुलाकात से जुड़ी खबरें हम लगातार आपको दिखा रहे हैं। आज पूरे एक हफ्ते हो चुके हैं जब आरजेडी के विधान पार्षद विनोद जायसवाल के पटना स्थित आवास पर दोनों की ही गुप्त मुलाकात हुई थी। इस मीटिंग में क्या-क्या बातें हुई, हम आपको विश्वस्त सूत्रों से मिल रही जानकारी के आधार पर बताने की कोशिश कर रहे हैं। आज हमारे पास इस गुप्त मीटिंग से जुड़ी एक और बड़ी खबर है। खबर ये है कि ना तो Hena Shahab और ना ही लालू यादव ने एक दूसरे से मिलने में दिलचस्पी दिखाई थी। वजह साफ है, लोकसभा चुनाव के पहले से लेकर बाद तक लालू परिवार और शहाबुद्दीन फैमिली के रिश्ते में इतनी दरार पड़ चुकी थी कि उसे आसानी से पाटना दोनों को मुश्किल लग रहा था। हालांकि दोनों ये बखूबी जानते थे कि एक दूसरे के बगैर इनकी नैया पार नहीं हो सकती, लेकिन दिक्कत ये थी कि पहले पहल करे तो कौन करे। ऐसे में शहाबुद्दीन और लालू फैमिली से बेहद क्लोज सिवान जिले से आने वाले राजद विधान पार्षद विनोद जायसवाल ने ये जिम्मा संभाला। सबसे पहले उन्होंने Hena Shahab का मन टटोलने की कोशिश की। पहले तो Hena Shahab ने विनोद जायसवाल से कहा कि अब रहने दीजिए, काफी देर हो चुकी है और हमने अपना रास्ता अलग कर दिया है। लेकिन जब विनोद जायसवाल ने उन्हें समझाया बुझाया तो Hena Shahab Lalu Yadav और तेजस्वी यादव से मिलने के लिए तैयार हो गई। हालांकि ऐसा पहली दफा नहीं हुआ था जब विनोद जायसवाल ने Hena Shahab को मनाने की कोशिश की थी, बल्कि खबरों की माने तो लोकसभा चुनाव से पहले और दौरान भी विनोद जायसवाल ने लालू परिवार और शहाबुद्दीन फैमिली के बीच सेतु बनाने की भरसक कोशिश की थी, लेकिन तब अवध बिहारी चौधरी के कारण बात बनते बनते रह गई थी। और यही वजह है कि Hena Shahab ने ये जानते हुए कि एनडीए और आईएनडीआईए अलायंस से इतर बतौर निर्दलीय उम्मीदवार सिवान से नैया पार लगाना मुश्किल है, उन्होंने अवध बिहारी चौधरी को सबक सिखाने के लिए चुनाव लड़ा और जीती नहीं सकी, लेकिन अवध बिहारी चौधरी को जरूर बुरी तरह से हरा दिया। खुद दूसरे नंबर पर तो राजद कैंडिडेट तीसरे नंबर पर खिसक गए। खैर आगे बढ़ते हैं। Hena Shahab को राजी करने के बाद विनोद जायसवाल के लिए बड़ी चुनौती खार खाए लालू तेजस्वी को समझाना बुझाना था। विनोद जायसवाल ने इसकी कोशिश की, फिर लालू भी इसके लिए तैयार हो गए और इसके पीछे का भी बड़ा कारण है। कारण यह है कि लालू पिछली बार की गलतियों से सबक लेते हुए किसी भी कीमत पर चाहते हैं कि इस बार तेजस्वी यादव बिहार के मुख्यमंत्री बने। आपको याद होगा कि पिछली बार अंतिम वक्त में मुकेश सहनी ने महागठबंधन का साथ छोड़ दिया था। नतीजा ये हुआ कि तेजस्वी यादव महज पंद्रह हजार वोटों के कम अंतर से बिहार के सीएम की गद्दी पर बैठते बैठते रह गए। बहरहाल हेना शहाब और लालू यादव एक दूसरे से मिलकर बात करने को तैयार हो चुके थे, लेकिन लालू चाहते थे कि वो अपने आवास पर आए, जिसके लिए हेना शहाब तैयार नहीं हुई। बाद में न्यूट्रल वेन्यू पर दोनों की ही मुलाकात पर सहमति बनी और न्यूट्रल वेन्यू था विनोद जायसवाल का पटना स्थित आवास। तय बातचीत के मुताबिक 6 अगस्त की रात को पहले हेना शहाब विनोद जायसवाल के घर पर पहुंचती हैं और फिर उनके थोड़ी देर बाद लालू यादव भी यहां पहुंचते हैं। दोनों इतने गुपचुप तरीके से विनोद जायसवाल के आवास पहुंचे कि किसी को कानों कान भनक तक नहीं लगी। खैर, बंद कमरे में दोनों के बीच कुशल क्षेम पूछते हुए बातचीत शुरू हुई। हेना शहाब ने लालू के स्वास्थ्य के बारे में पूछा तो लालू ने हेना शहाब से आहिस्ता आहिस्ता पुराने पिटारे खुलने लगे, जिसके बाद थोड़ी देर के लिए माहौल असहज भी हुआ, लेकिन फिर विनोद जायसवाल ने दखल दिया और बीती हुई बात भुलाकर आगे बढ़ने की गुजारिश की गई। दोनों अनुभवी और परिपक्व राजनीतिज्ञ हैं, लिहाजा एक वक्त की नजाकत को देखते हुए हेना शहाब ने लालू से अपने और अपने बेटे के राजनीतिक भविष्य के बारे में बात की। अंदर की खबर यह है कि लालू यादव ने हेना शहाब को कहा है कि ओसामा शहाब को 2025 में वो सिवान जिले की बड़हरिया या रघुनाथपुर विधानसभा सीट से चुनाव लड़ाएंगे। इसके बाद हेना शहाब को वादा किया कि उन्हें विधानसभा परिषद भेजा जाएगा। चूंकि लोकसभा चुनाव अब साल 2029 में है और राज्यसभा की खाली सीट पर राजद का दावा नहीं बनता, इसलिए सूत्र बताते हैं कि हेना शहाब ने ज्यादा जिरह नहीं की और ये कहा कि वो सोच समझकर जवाब देंगी। चूंकि मुलाकात और बात दो घंटे दस मिनट तक चली तो सिर्फ राजनीतिक बातें तो नहीं हुई बल्कि पारिवारिक चर्चा भी हुई। बातचीत खत्म होने के बाद पहले लालू यादव अपने आवास के लिए निकले और इसके बाद हेना शहाब। कहा जा रहा है कि विनोद जायसवाल ने लालू के जाने के बाद हेना शहाब से कहा कि लालू जी की बातों को गंभीरता से लीजिए और फैसला लेने में देर मत कीजिए, क्योंकि पहले ही काफी विलंब हो चुका है। चूंकि इस बातचीत के एक हफ्ते से ज्यादा का वक्त गुजर चुका है, लिहाजा ताजा अपडेट ये है कि हेना शहाब ने पुरानी बातों को भुलाकर राजद और लालू परिवार के साथ आने का करीब करीब मन बना लिया है। खबर तो ये भी है कि तेजस्वी यात्रा के दौरान जब सिवान जाएंगे तो हेना शहाब के ना सिर्फ घर जाएंगे बल्कि बहुत मुमकिन है कि उसी रोज उनकी घर वापसी भी हो जाए। वैसे एक जानकारी ये भी मिल रही है कि Hena Shahab के बहुत सारे समर्थक राजद के साथ जाने के पक्ष में बिल्कुल नहीं है, लेकिन एक वर्ग ऐसा भी है जो ये चाहता है कि Hena Shahab घर वापसी करे। देखते हैं वक्त कौन सा करवट लेगा। क्या सच में Hena Shahab की राजद में वापसी होती है या फिर अंतिम वक्त में कोई बड़ा खेला हो जाता है? क्योंकि खबर है कि प्रशांत किशोर की प्रायोरिटी लिस्ट में Hena Shahab है और वो उन्हें जनसुराज से जोड़ने के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार है। इस खास पेशकश में अभी के लिए बस इतना ही। kashish news के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी रहेगा। आप हमारे kashish news के YouTube channel को सब्सक्राइब करें। और क्या Hena Shahab को वाकई में एक बार फिर से लालू परिवार के साथ होना चाहिए? आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है? कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा।